और काऊ तेरे को कैसा लगा? देखा, काऊ को भी अच्छा लगा है। सो गाइस कैसे हो आप सभी लोग, welcome back to again in Minecraft. तो आज हम लोग फिर से खेलने जा रहे हैं minecraft और बहुत दिनों बाद मैं अपनी सर्वाइवल वर्ल्ड में आया हूँ। तो चलो आज की वीडियो अपन स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ पर मैं आ चुका एफपीपी में और लास्ट वाली वीडियो में मैंने जो भी किया था मैं भी आपको याद नहीं होगा, तो कोई बात नहीं, मैं हूँ, मैं आपको याद दिलाता हूँ कि लास्ट वाली वीडियो में मैंने अपने विलेजर के जो भी लैक्टन थे वो लोग को चेंज किया और फाइनली मेरे को मेंडिंग मिल चुकी थी। और अब वो विलेजर को ढूंढना कुछ ज़्यादा ही हार्ड है क्योंकि इतने सारे विलेजर्स में मेरे को नहीं मालूम कि वो विलेजर कहाँ पर होगा। ठीक है, तो अब वो विलेजर को मैं तो ढूंढने वाला नहीं हूँ, पर यहाँ पर मैंने अपने एक और विलेजर को न्यू जॉब दी और यहाँ पर ये बंदा मेरे को ज़्यादा फॉर्च्यून थ्री, तो अब मेरे को डायमंड्स वायमंड तो कुछ ज़्यादा ही मिलने वाले हैं। एक और विलेजर को मैंने जॉब दी, टोटल मिला के दो विलेजर को दी, तो एक दिया था फॉर्च्यून थ्री और दूसरा वाला मेरे को दिया था लूटिंग थ्री। सो आज की वीडियो में मैं बनाने वाला एक hidden enchanting table रूम, जहाँ पर मैं सिर्फ अपने एक लीवर को फ्लिक करूँगा और वहाँ से अपना पूरा एक एन्चेंटमेंट टेबल रूम आ जाएगा। तो उसके लिए मैंने आधा सामान पहले से कलेक्ट करके रखा है और बाकी मेरे को और तीन चार सामान है तो उनको मैं फटाफट से कलेक्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं अपने एनविल को खोलता हूँ क्योंकि यहाँ पर एक तो जो मेरा चेस्ट प्लेट है इसकी हालत कुछ ज़्यादा ही ख़राब है। तो यहाँ पर मैंने अपने डायमंड चेस्ट प्लेट को पूरा सही कर लिया है और ये लेगिंग्स को भी एकदम रिपेयर कर लेते हैं, वरना फिर कभी भी ये लोग चले जाएंगे। और लास्ट में ये जो मेरे बूट्स है इनको भी मैं डाल देता हूँ। तो अब मैंने तीन डायमंड्स डाल चुके और एक सेकेंड पूरा रिपेयर नहीं हुआ, तो ये आखिरी जो बाकी है, वैसे मेरे पास और तीन चार डायमंड पड़े। तो यहाँ पर मैंने अपने आर्मर को पूरा रिपेयर कर लिया है। ठीक है, तो सब सामान मैंने ले लिया है। तो अभी मैंने डिसाइड किया कि मैं अपना जो भी है, एक सेकेंड, ये हॉर्स क्या कर रहा है बे, वो भी इतना छोटा सा, वो भी वाइट है, अच्छी बात है। ठीक है, कोई ना कोई तो मेरे को डिस्ट्रैक्ट कर लेता है। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं अपने विलेजर ट्रेडिंग हॉल के लेफ्ट साइड में बनाने वाला अपना hidden enchanting table रूम। तो सबसे पहले मैं एक तो इसकी कोई राइट वाली साइड की बॉर्डर बना देता हूँ। वैसे मेरे को मालूम नहीं कि कैसा दिखेगा। तो यहाँ पर मैंने इसके जो विलेजर ट्रेडिंग हॉल और इसके बीच मैंने सेवन ब्लॉक्स का गैप दे दिया है। तो यहाँ पर मैं एक तो थोड़ी बहुत ऐसे लीव्स लगा लेता हूँ। यहाँ पर मैंने अपनी डायमंड शवल को पहली बार यूज़ कर लिया और यहाँ पर मैं सेवन बाई सेवन का एक होल बना रहा हूँ बस, और दो तीन ब्लॉक्स को तोड़ने का। और यहाँ पर मैंने सेवन बाई सेवन का एक पूरा स्क्वायर बना लिया है, जहाँ पर मैं बनाने वाला अपना hidden enchanting table रूम। और यहाँ पर मैंने अपने लीव्स भी लगा लिया। अभी ये सिर्फ बेसिक है ताकि मेरे को थोड़ा सा आइडिया मिल जाए। और इसको मेरे को टोटल मिला के पूरा थ्री ब्लॉक्स नीचे इसको मेरे को डिग करने का है। तो यहाँ पर मैंने तीन ब्लॉक्स नीचे तक जितने भी डर्ट या फिर स्टोन थे वो लोग को मैंने तोड़ दिया। तो अभी देखो कुछ ऐसा दिख रहा है। और वहाँ पर एक तो मेरा आयरन गोलम है और अरे उसकी चक्कर में मैंने यहाँ पर एक तो डर्ट तोड़ दी। ठीक है, तो इसको अपन वापस से लगा दे। तो अब मेरे को चाहिए अपने कोई भी प्लैंक्स ले सकते हो, फिर कोई भी ब्लॉक्स ले सकते हो, और मेरे को इसके ऐसे लगाने का है हर एक कॉर्नर्स में। ओके, तो यहाँ पर मेरा ओके प्लैंक्स आके भी कंप्लीट हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने अपने हर एक चारों कॉर्नर्स में ये ओके प्लैंक्स डाल दिए। और अब मेरे को चाहिए अपने रेड स्टोन, और रेड स्टोन को मेरे को इसको प्लेस करने का है यहाँ पर। और मेरे को इसको भी सेम जहाँ पर भी मैंने अपने ये ब्लॉक्स लगाए मेरे को वहाँ पर हर एक जगह पे रेड स्टोन टॉर्च को लगाना है।
ओके, तो यहाँ पर मेरा रेडस्टोन लगा के भी कंप्लीट हो चुका है, बस एक बाकी है तो उसका मेरे को जुगाड़ मैं कर लूँगा। और अभी अपन को चाहिए अपने स्टिकी पिस्टन, और स्टिकी पिस्टन को अपन को बस ऐसे प्लेस करने का है, जहाँ पर भी अपन ने अपने रेडस्टोन टॉर्चेस को लगाया उसको अपन को बस ऐसे प्लेस करते जाने का, और स्टिकी पिस्टन का फेस ऐसे ऊपर होना चाहिए। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरा स्टिकी पिस्टन को लगा के भी कंप्लीट हो चुका है। तो अब मेरे को बस कुछ नहीं करने का है, वापिस अब मेरे को नीचे आने का है और जो भी यहाँ पे मैंने अपने रेडस्टोन टॉर्चेस को लगाया था उनको मेरे को इसको ब्रेक करना शुरू कर देने का है। अब मेरे को रेडस्टोन चाहिए तो मैं अपने घर से रेडस्टोन लेके आ चुका हूँ कि मैं भूल चुका था। तो हाँ, जब भी आपने रेडस्टोन टॉर्चेस को तोड़ दिया है तो फिर अपन को बस जहाँ पर अपने अपने ओक के प्लैंक्स को लगाया, अरे तू किधर लग रहा है, तो हाँ जहाँ पर अपने अपने ओक के प्लैंक्स को लगाया वहाँ पर ही अपन को अपने रेडस्टोन को कुछ ऐसे लगाते जाने का है। और यहाँ पर रेडस्टोन लगा के हो चुका है, तो रेडस्टोन जैसे आपका कंप्लीट हो जाएगा फिर यहाँ पर आपने जितने भी स्टिकी पिस्टन डाले उसके ऊपर अपन को डालने के अपने बुक शेल्फ्स को। सो यहाँ पर मेरा बुक शेल्फ्स लगा के भी हो चुका है, जितने भी स्टिकी पिस्टन्स थे मैंने उनको ऊपर डाल दिया अपने बुक शेल्फ्स को। अब चाहिए मेरे को ओक प्लैंक्स, क्योंकि ये जो बुक शेल्फ्स है वो ओक प्लैंक से ही मिलते हैं। तो यहाँ पर अभी आपको जितनी भी खाली स्पेस दिख रहा है ऊपर की साइड में, वहाँ पर मेरे को अपने ओक प्लैंक्स को ऐसे लगाते जाने का है ताकि ये सब कुछ छुप जाए। सो यहाँ पर मेरा ओक के प्लैंक्स लगा के भी कंप्लीट हो चुका है। तो अब बस मेरे को चाहिए एक लास्ट एन्चेंटमेंट टेबल, जिसको मैं बनाना भूल चुका हूँ। देखो मेरे पास है ही नहीं, तो अब मेरे को वापस अपने घर पे जाना पड़ेगा और उसको बनाना पड़ेगा। सो यहाँ पर मैं एन्चेंटमेंट टेबल बना के आ चुका हूँ। तो अब मेरे को बस इसको मिडल में प्लेस करने का है। तो यहाँ पर मैं इसको उससे पहले एक सेकेंड, सबसे पहले आप को क्या करने का है, यहाँ पर जो आपको ये एंड वाला दिख रहा है इसको अपन को ब्रेक करने का है और यहाँ से अपन को ये जो रेडस्टोन है इसको अपन को एकदम एक ब्लॉक आगे करने का है। तो यहाँ पर मेरे को यह डर्ट को तोड़ना पड़ेगा और यहाँ पर मेरे को डालना पड़ेगा रेडस्टोन। तो रेडस्टोन मेरे पास ये रहा, इसको डालते हैं। और अब मेरे को एक चीज़ चाहिए लीवर, तो लीवर मैंने पहले से क्राफ्ट करके रखा है और लीवर को मेरे को लगाना है कुछ ऐसे। ओके, और जैसे मैं अभी इसको यहाँ पर ऑन करूँगा तो यहाँ पर मेरे जो भी बुक शेल्फ है वो बाहर आने चाहिए, देखो ऐसे। तो देखा यहाँ पर अपना वर्क हो चुका है, बस बीच में डालना एन्चेंटमेंट टेबल और यहाँ पर मेरा कंप्लीट हो चुका है। तो देखो अब यहाँ पर कुछ नहीं है और जैसे अब मेरे को यहाँ पर आना होगा तो यहाँ पर मैं आऊँगा और इसको मैं ऐसे दबाऊँगा और कुछ नहीं होएगा। अभी एक सेकंड एफ पी में जाता हूँ। हाँ तो अभी देखो यहाँ पर कुछ नहीं है, तो जैसे मैं अपने इसको फ्लिक करूंगा यहाँ पर अपना एन्चेंटमेंट टेबल आ चुका है। तो कितना मस्त है, जैसे यहाँ पर मैं इसको दबाऊंगा देखो ये सब कुछ गायब हो गया और जब भी मेरे को चाहिए होगा इसको मैं वापस ऐसे करूंगा तो ये आ जाएगा और इसके बाद अपन ऐसे खेल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर बार बार अपने बटन को दबा रहा हूँ और भाई minecraft आज मेरे ख्याल से पूरा टूट ही जाएगा, क्रैश होने वाला है मेरा गेम। सो अब बारी यहाँ पर एक छोटा सा रूम बनाने की, क्योंकि अभी एकदम सिंपल सा लग रहा है। तो यहाँ पर मैं अपने लीव्स लेता हूँ और यहाँ पर सबसे पहले तो मैं इसकी छोटी सी बॉर्डर बना देता हूँ। और मैं सोचा कि इसकी लास्ट लेयर में यहाँ पर मैं डार्क ओक प्लैंक्स लगाता हूँ और क्यों ना इसके ऊपर भी लगा लेता हूँ कुछ ऐसे, और इसके आगे मैं ऐसे बस लगाता जाता हूँ और मतलब इसके जो ऊपर का साइड है वहाँ पर मैं हर जगह अपने प्लैंक्स को लगाता हूँ ताकि इससे थोड़ी लुक आ जाए, वरना सिर्फ अगर सिर्फ लीव होगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो एक बार अभी देखते कि ये कैसा लग रहा है। ओके, तो हाँ काफ़ी अच्छा लग रहा है। सो यहाँ पर मैंने इसके दोनों साइड में कुछ वॉल्स बना लिए ताकि ये लगे कि हाँ ये कुछ प्रोटेक्टेड एरिया है, वरना अगर सिर्फ ये एन्चेंटमेंट टेबल होता तो अच्छा नहीं लगता। तो अब बारी इसके बैक साइड को बनाने की, तो यहाँ पर मैं बैक साइड में भी नीचे अपने प्लैंक्स को लगा रहा हूँ और यहाँ पर ऊपर मैं लगाऊंगा अपने लीव्स।
पाँच छः प्लैंक्स बाकी इनको भी मैं लगा लेता हूँ और अब देखते हैं कि पीछे का बैक साइड जो कि यहाँ पर मैंने अभी बनाया है वो कैसा लग रहा है। तो अभी हम सबसे नीचे चलते हैं और ओके तो हाँ इससे काफ़ी मैच कर रहा है। मेरा Enchanting Table रूम कुछ ज़्यादा ही खाली खाली एकदम सिंपल सा लगा था, इसलिए अभी मैंने अपने विलेज ट्रेडिंग हॉल से विलेजर से बहुत सारे यहाँ पर मैंने अपने बुक शेल्फ्स ला लिए और मैं सोचा कि यहाँ पर ये जो लीव्स है यहाँ पर मैं रैंडमली अपने ऐसे बुक शेल्फ्स को डालूँ ताकि फिर देखते कि इससे लुक कैसे आती है और मे बी फिर ऐसा लगे कि हाँ ये कुछ तो एरिया है जहाँ पर अब मैं अपनी एन्चेंटिंग करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने देखो तीन डाल दिए, तो सेम टू सेम मैं अपने आजू बाजू में हर एक जगह ऐसे रैंडमली अपने बुक शेल्फ्स को डालता हूँ। ओके तो ये रही मेरी लास्ट बुक शेल्फ और अब देखते हैं कि कैसा दिखता है। और भाई ओहो मस्त लुक आ रही है, सिर्फ एक छोटे से एडिशनल टचअप की वजह से मस्त लग रहा है। जो भी मैंने बुक शेल्फ डाली इससे थोड़ी सी ऐसी थ्री डी लुक आ रही है, ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर बहुत सारी बुक्स है। और ऊपर से यहाँ पर एक तो आयरन गोलम और यहाँ पर काव भी आ गया, लगता है ये लोग को भी देख के मजा। और काव तेरे को कैसा लगा? देखा काव को भी अच्छा लगा है। बस एक लास्ट काम करो जो कि लाइटिंग का, तो यहाँ पर मैं अपने लैंटर्न्स लगा रहा हूँ और यहाँ पर फाइनली मेरा Enchanting Table रूम कंप्लीट हो चुका है, जो कि है आधा हिडन, मतलब जैसे मैं अपने उसको फ्लिक करूँगा तो ये गायब भी हो सकता है और वापस आ भी सकता है। तो आप मेरे को कमेंट मतलब कि आपको ये जो भी अपना Enchanting Table रूम है कैसा लगा। और यहाँ पर एक तो रात हो गई है, तो सबसे पहले अपन चलते सोने के लिए। बाकी यार क्या ही तो लुक आ रही है, रात को ज़बरदस्त लुक आ रही है क्योंकि यहाँ पर लैंटर्न्स लगा है तो उसके वजह से इसका एक थोड़ा लाइटिंग इफेक्ट भी पड़ रहा है।
Next morning.
तो यहाँ पर हो चुके नेक्स्ट सुबह, फटाफट से लगाते हैं अपने स्विमिंग पूल में जंप। और आज मैं नहाने नहीं वाला हूँ कि फटाफट से चलने का है और देखने का कि Enchanting Table रूम कैसा दिख रहा है। सो ओके गाइस, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। कमेंट करना कि आपको मेरा hidden Enchanting Table रूम कैसा लगा, और अगर आपको आज की वीडियो में मजा आया तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेट करना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। मैं मिलता आपको अगली वीडियो के लिए, तब तक के लिए गुड बाय।